नमस्कार एवरीवन, सभी का स्वागत है चैनल में। स्टार्टिंग में जब मैंने Sadhguru के videos देखे और youthandtruth देखा तो मेरा भी Sadhguru से मिलने का मन करता था और मेरे माइंड में भी जो क्वेश्चंस थे, मेरा मन करता था कि मैं भी उनसे कभी मिलूंगा ज़िंदगी में तो उनसे पूछूंगा इन सवालों के जवाब। सो, बहुत सारे लोग हैं जिनका भी मन करता होगा Sadhguru से मिलने का या Sadhguru से सवाल पूछने का। तो अगर आपको Sadhguru मिल भी गए तो क्या क्या आप उनके साथ हमेशा रहोगे या या फिर आप एक मोमेंट के लिए उनसे मिल भी गए तो क्या होगा उस मोमेंट पे? और क्या वो जो उस मोमेंट में घटित होना है, क्या वो बिना Sadhguru के फिजिकल प्रेजेंस में जाए हुए नहीं हो सकता क्या? अनेकों लोग हैं जो Sadhguru के साथ अनेकों अनेकों प्रोग्राम अटेंड कर चुके हैं, बट स्टिल वो लोग उन्हीं लिमिटेशन में बंधे हुए हैं जिनमें वो पहले थे। तो ऐसा क्या हो जाएगा अगर आप उनसे फिजिकली मिल भी गए, आपने फिजिकली उनको देख भी लिया? दुनिया में हजारों लाखों, लाखों नहीं करोड़ों लोग होंगे जिन्होंने Sadhguru को देख लिया होगा, बट स्टिल क्या, क्या हो जाएगा ऐसा? जब तक आप रेडी नहीं हो तब तक क्या ही हो सकता है। मैं आपको एग्जाम्पल देना चाहूँगा कि भगवान बुद्ध के साथ जो श्री आनंद जी थे वो हमेशा उनके साथ रहे। जो जो भगवान बुद्ध जो जहाँ पर भी कुछ शिक्षा देने जाते या कुछ टीचिंग देने जाते <clears throat> तो आनंद उनके साथ हमेशा रहते। परंतु आनंद उस समय तक, जब तक भगवान बुद्ध थे तब तक आनंद अपने अल्टीमेट नेचर को नहीं पा पाए, मतलब जिसको निर्वाण कहा जाता है वो आनंद नहीं प्राप्त कर पाए। उनको पाथ सारा मालूम था। भगवान बुद्ध ने, भगवान बुद्ध के साथ जब वो हमेशा रहे होंगे तो उनको सब कुछ पता है कि ऐसा ऐसा होता है, बट उनके एक्सपीरियंस में वो चीज़ नहीं थी। तो ऐसे ही जब हम अभी साइलेंस प्रोग्राम अटेंड करने के लिए गए थे तो Sadhguru ने भी एग्जाम्पल दिया था यही वाला कि जब तक भगवान बुद्ध शरीर में थे तब तक आनंद को अरहत्व की प्राप्ति नहीं हुई थी। वो एक्चुअली एक कैमरामैन को ये बात सुना समझाना चाह रहे थे कि सब कुछ तुम्हारे सामने हो रहा है, बट तुम उसको ग्रेस्प नहीं कर रहे हो। आनंद की तरह मत रह जाना, इस चीज़ को देखो, इस चीज़ को समझो। वो उस उन कैमरामैन को समझा रहे थे। तो मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि लोग उनके साथ रहने के, जिनकी ज़िंदगी उनके आसपास ही कट गई, Sadhguru के आसपास कट गई, इवन वो लोग जो है वो अभी भी उन्हीं बंधनों में, कुछ बंधनों में फंसे हुए हैं। तो क्या आप वो एक मोमेंट जो आपके केवल थॉट प्रोसेस से जनरेट हुआ है कि मुझे एक बार देखना था, देखना है, मिलना है या कुछ सवाल पूछने हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ये वो मोमेंट जो है ये आपके अंदर उतनी फायर है जो आपको बाहर ले जा सके। मैं अभी आ, आपको बी लिटिल नहीं कर रहा हूँ, बट मैं आपके आपके सामने एग्जांपल दूंगा, ठीक है। फायर की बात जो है, देखो, हाँ, जब हम जब हम यूट्यूब, Instagram, इन इन सब चीज़ों पे, इन सब जगह पर हम देखते हैं कि Sadhguru जाते हैं और बहुत सारे लोगों के सवालों के जवाब देते हैं। हमारे मन हमारे मन में भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हम जो पूछना चाहते हैं, लेकिन ये केवल मन है। ये आपके मन में उठने वाली चीज़ें, आपकी फैंसी, इसको हम फैंसी थॉट्स भी बोल सकते हैं। Sadhguru कहते हैं कि अभी हम यूट्यूब या जगह जगह इसलिए जा रहे हैं क्योंकि अभी मैं लोगों को एंटरटेन करना चाहता हूँ, लोगों को बस एक छोटी सी राह दिखाई जानी चाहिए, तो वो इसलिए हो रहा है बस। लेकिन थोड़े समय के बाद ये सब चीज़ें जो है वो सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। आपको दिख भी गया होगा कि अब Sadhguru बहुत कम ही जाते हैं अगर किसी यूनिवर्सिटी में चले गए। जब तक youthandtruth करना था तब तक बहुत सारी जगह गए, बट अब ये बहुत कम हो चुका है और थोड़े धीरे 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 करके और डिक्रीज होता जाएगा। तो आपके सवालों के जवाब देने के लिए नहीं बैठे हैं वो, वो सवाल ही ख़त्म करने के लिए बैठे हैं वहाँ पर। सवालों के जवाब नहीं, सवाल बर्न, सवाल उठ ही नहीं रहा। सवाल उठेगा कहाँ से? आपके लिमिटेड थॉट प्रोसेस से। ये थॉट प्रोसेस के सवाल, थॉट प्रोसेस ख़त्म होते ही सवाल ख़त्म हो जाएंगे। तो मेन अल्टीमेट चीज़ वही है। सो, इन छोटी छोटी चीज़ों की वजह से अगर आप मिलना चाहते हो तो मुझे लगता नहीं है कि अभी आप उस चीज़ के लिए रेडी हो। एक लड़का है आ, जिनके जिसके साथ मेरा इंटरव्यू था, मैंने पॉडकास्ट की थी उसके साथ, विशाल नाम है, साधना पदा पार्टिसिपेंट था वो। तो उस लड़के की कहानी आप अगर सुनोगे तो वो second year BTech mechanical engineering में था। बीटेक से उसका भरोसा उठ गया था, उसे लगता था कि किताबें क्यों पढ़ रहा हूँ मैं। तो उसको Sadhguru की कहीं से ऑडियो आई एक बार, उसने वो ऑडियो सुनी, उसे लगा कि ये बुढ़ा जो है कोई तो कुछ तो सेंस बना रहा है। ऐसे वर्ड थे कि कोई बूढ़ा व्यक्ति है जो जिसकी बातें सेंस बना रही हैं। फिर उसने वो उनको सुनना शुरू किया शुरू किया और धीरे धीरे उसे साधना पदा के बारे में पता चला। उसके अंदर इतनी फायर जगी, इतनी फायर जगी, ही ही वांटेड टू गो, आश्रम जाना चाहता था वो, और वो बीटेक छोड़कर आश्रम चला गया। आश्रम चला गया बिना घर वालों को बताए। इस चीज़ को देखो, ये फायर, ये फायर थी उसमें। और फिर वो कहता है कि मैं वो Sadhguru से किस प्रकार मिला, आप इस चीज़ को भी समझना, मैं किस फायर की बात कर रहा हूँ। उसने बोला वो वहाँ पहुँच गया और वो केवल Sadhguru से मिलना चाहता था। उसको किसी ने बताया था कि अगर तुम साधना पद में चले जाओगे तो शायद आपको मौका मिलेगा कि आप Sadhguru से मिल सकते हो। ये चीज लेकर वो वहां पहुंचा और Sadhguru आ ही नहीं रहे। उसकी जो चाहत थी या इंटेंसिटी थी इतनी हाई है, इतनी हाई है कि वो सब कुछ छोड़ के आ गया और अभी भी Sadhguru आ नहीं रहे। उसको Sadhguru से शायद कोई सवाल पूछना है। तो एक दिन उसकी इंटेंसिटी, ये फायर इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई, उसने मन में सोचा, बुलाया था ना, आ गए, अब मिल भी लेना। उसने ये दृढ़ निश्चय किया था, ये उसके अंदर बहुत इंटेंसिटी से सवाल उठा था। और पता है आपको, Sadhguru उससे मिलने आए, Sadhguru उससे मिलने आए, स्पेशली उससे मिलने आए। उसको पहले लगा कि Sadhguru उससे मिलने नहीं आए हैं, एक बार उसके बगल से निकल के गए, फिर वापस दोबारा से बाइक चेंज करके आए, फिर घूम के उसके सामने बाइक लगा दी। और वो लड़का फिर जाकर Sadhguru के उसने पैर टच किए, Sadhguru की आंखों में आंख मतलब डाल के आंखें आंखें आंखों में आंखें डाल के देखा, और वो कहता है कि वो एक्सपीरियंस जो था वैसा कुछ नहीं हुआ इसके साथ। अगर आपके अंदर इतनी फायर है, पहली बात तो इतनी फायर जनरेट करना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अगर ऐसी फायर है तो वो जो एक मोमेंट हुआ उस लड़के के साथ, अब उसके बाद शायद उसकी ज़िंदगी वैसी नहीं रही। आप वो पॉडकास्ट भी ज़रूर देखना, ज़रूर ज़रूर देखना, आपको पता चल जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अगर आपके सिंपल कुछ क्वेश्चंस हैं वो आपको यूट्यूब पे उनके वीडियोस के द्वारा जवाब मिल जाएंगे। लेकिन आपको अगर Sadhguru से सही में मिलने की चाहत है, वो चाहत बताऊँ कैसी होनी चाहिए कि जब मैं Sadhguru से मिलूँ तो मैं डिस्ट्रॉय हो जाऊँ, वैसी चाहत आपके अंदर होनी चाहिए। ये चाहत के साथ आप जा रहे हो तो ही विल कम, आपको नहीं जाना है, ही विल कम. इंटेंसिटी इतनी हाई होनी चाहिए कि भाई यही रहूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए यही रहूँगा। मैंने ना लॉकडाउन के समय पर जब सेव सॉइल का कैंपेन चल रहा था, तो एक लेडी, उनके पति और एक छोटा बच्चा, उनका बच्चा हुआ था, वो चाहते थे कि Sadhguru आकर उस बच्चे को ब्लेसिंग्स दे। तो वो लोग, उन लोगों को पता था कि उनके शहर से होकर Sadhguru गुजरने वाले हैं। उन्होंने उसी जगह पर खड़े होकर Sadhguru का वेट किया और Sadhguru वहां गए और उनके लड़के को ब्लेसिंग्स दी। अब आप कहोगे कि इसका प्रूफ क्या है? उस समय पर वीडियोस आए थे और अभी मेरे पास स्टोर्ड नहीं है वीडियो, वरना पक्का दिखाता आपको। तो ये फायर थी उनके अंदर, इतना है कि वो आएंगे, वो रुके हुए वहां पर और उनको पता भी नहीं है कि आएंगे, कहाँ से आएंगे, कैसे आएंगे, बट they know कि ही ही इज here, और वो वेट कर रहे हैं। वो आए, आकर उनके बच्चों का आशीर्वाद दिया। If you have that kind of fire तो ही विल कम.
और something from him will come. मेरे को ना Hatha Yoga सीखना था, और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा यार, जिन Hatha Yoga टीचर ने मुझे Ang mardana और Yogasana सिखाया ना, मेरे को Yogasana सिखाने के बाद वो अगली बार दोबारा देहरादून में आई नहीं, दोबारा कोई प्रोग्राम ही नहीं हुआ। दो साल, दो, दो साल बीत गए। तो आप क्या समझो, क्या समझ रहे हो इस बात से? मुझे ऐसा लगता है कि वो मुझे ही सिखाने आए थे यहाँ पर। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा ही लगता है कि वो आदमी दो Hatha Yoga के प्रोग्राम करे उन्होंने, उसके बाद वो आए ही नहीं। सो, मैं क्या, मैं मतलब वो भेजे गए, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे Hatha Yoga सिखाने के लिए वो भेजे गए थे। आपके अंदर वो फायर होनी चाहिए, और जब आप एक बार उस चीज़ से टच हो जाओगे ना, तो फिर आपकी वो चाहतें ख़त्म हो जाएंगी कि मैं उनसे जाके पर्सनली मिलूं। क्योंकि जब आप साधना करने लगते हो ना, आपको उनकी प्रेजेंस फील होने लगेगी, और जो आपके अंदर जो चीज़ें थी, जो सवाल थे, वो सवाल ख़त्म होने लग जाएंगे। सवालों को जवाब नहीं चाहिए आपको, सवाल ही ख़त्म हो गए। ये अवस्था आपको धीरे धीरे प्राप्त होने लगेगी। और फिर भी हमें लगता है कि जो है Sadhguru से हम फिजिकली कभी मिल पाए या ना, ना मिल पाए। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि फिजिकली मिलने की ज़रूरत है ही नहीं। He is available beyond space and time. अब बहुत सारे लोग ये बोल सकते हैं कि Sadhguru ही ऐसा कहता है, कोई और क्यों नहीं कहता कि he is beyond space and time, available beyond space and time. तो अभी थोड़े दिन पहले मैं एक, आ, एक तांत्रिक है, उनका नाम है प्रखर ओम भट्ट। वो रणबीर अलाहाबादिया के शो में आए थे। उनके दो एपिसोड आ चुके हैं। पहला वाला एपिसोड बहुत बढ़िया ज़बरदस्त था। फिर मैंने उनका दूसरा एपिसोड जो अभी लेटेस्ट आया, पहले वाले एपिसोड में उन्होंने माँ आदि शक्ति के बारे में बात करी थी, बहुत ही बहुत बढ़िया चीज़ें बताई थी। सेकंड एपिसोड, और मुझे ये पता चला था कि प्रखर ओम के गुरु जो हैं वो श्री ओम स्वामी है। तो ओम स्वामी को देख के बहुत अच्छा लगता है और बहुत फील आती है उनको देख के, कनेक्टेड फील होता है उनके साथ। तो मैं उनको, उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। तो ओम स्वामी के बारे में जब मैंने प्रखर ओम भट्ट से सुना तो मैं उनकी वीडियोस देखने लगा। सेकंड पॉडकास्ट में प्रखर ओम ने बताया कि किस प्रकार से ओम स्वामी ने उनको आकर दीक्षा दी थी। फिजिकली आके दीक्षा नहीं दी थी, फिजिकली नहीं आके दीक्षा दी थी, वो सपने में आके दीक्षा दी है, सपने में आके दीक्षा दी है। इसका मतलब Om Swami is available beyond space and time. तो जब ओम स्वामी भी ऐसी बात कर रहे हैं तो Sadhguru जो बात कर रहे हैं कई समय से पहले, अब आपको धीरे धीरे और लोगों के बारे में बातें सुनने को मिलेंगी कि Sadhguru is beyond space and time. अब बाकी लोग भी ये बात कर रहे हैं ना, धीरे धीरे जब आप और आगे बढ़ोगे, अभी बहुत सारे लोग खुल के सामने आने वाले हैं, तो आपको चीज़ें पता चलेंगी कि हाँ अभी अभी अनेकों ईशा मेडिटेटर्स होंगे जो यूट्यूब पर खुल के अब बात करने लगेंगे। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसको मेन स्ट्रीम बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो रामन्ना के साथ मैंने पॉडकास्ट किया था ना, तो रामन्ना कहते हैं कि जब वो पहली बार आ, श्री रमन महर्षि की समाधि में गए, समाधि के पास बैठे थे, तो वो समाधि की अवस्था में चले गए थे। रमन महर्षि की जो समाधि है उसमें बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पावरफुल समाधि है वो। तो आ, रामन्ना बोल रहे थे कि स्टार्टिंग में उस समय पे उनके स्पिरिचुअलिटी के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था या उनके पास कोई प्रैक्टिसेस नहीं थी, तो उस समय पे समाधि पर जाके, एनर्जी स्पेसेस में जाके उनको कुछ अच्छी लेवल की स्टेट्स महसूस हुई थी या वो समाधि में चले गए थे। लेकिन रामन्ना आप कहते हैं कि Sadhguru से दीक्षा प्राप्त करने के बाद या उनकी साधना करने के बाद उन्हें किसी स्पेस में जाने की ज़रूरत नहीं है, वो यहीं पर बैठे बैठे समाधि को प्राप्त कर सकते हैं। और वो ये भी कहते हैं कि Sadhguru is available to me every moment, मुझे कहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। एनर्जी वाइज ही is connected. आप उनकी वीडियोस देख लेना, कभी कभी वो वीडियो देखते देखते इस तरीके से करते हैं, कुछ कुछ ऐसा करते हैं। So he is in connection with something. जब मैंने उनके साथ पॉडकास्ट बना, जितनी बार भी मैंने उनसे, तीन पॉडकास्ट हो चुकी है, जितनी बार भी मैंने उनको देखा है ना, मेरी आँख, मतलब स्टार्टिंग में तो मैं दो तीन मिनट तक बिल्कुल चुपचाप बैठा रहा, चुपचाप, क्योंकि उनकी इंटेंसिटी इतनी हाई है कि कुछ बोलने का मन ही नहीं करता। तो वो भी कह रहे हैं कि भैया energies are available beyond space and time. तो आप इस चीज़ को समझना कि अगर आप, अगर आपने अपनी साधना में कुछ साधना अपने इंटेंसिटी से करी है, पूरे भक्ति भाव डिवोशन से करी है, तो Sadhguru is available beyond space and time. और एक एक बात जो वो बोलते थे, उनके कोट्स मेरे सामने आते थे ना, वो मेरे लिविंग रियलिटी बन गई है। Sadhguru ने कहा था कि तुम साधना करते रहो, जब सही टाइम आएगा तो हम तुम्हें नेक्स्ट लेवल पर ले जाएंगे। 2019 में मैंने Shambhavi Mahamudra में दीक्षा ली थी। 2020 के एंड में, 2021 में मैंने Ang mardana में Ang mardana सीखा, फिर Yogasana सीखे, फिर Bhut Shuddhi, उसके बाद नेक्स्ट लेवल के जो प्रोग्राम्स थे, एडवांस प्रोग्राम 2023 तक आते आके आते आते मेरे सारे प्रोग्राम्स मैं कंप्लीट कर चुका हूँ। तो ये कैसे हुआ? मैं अगर अपनी साधना में कंसिस्टेंट ना रहता तो शायद मैं नेक्स्ट लेवल तक नहीं जा पाता। तो जब मेरा टाइम आया, मुझे नेक्स्ट लेवल तक ले जाया गया। बस इतनी सी बात है। और अब ऐसी कोई बहुत बड़ी इच्छा नहीं है कि भाई पर्सनली जाके मिल लूँगा या देखना है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं बचा, क्योंकि अगर आप साधना करते रहोगे ना, ही इज़ ऑलवेज देयर, और आपको बुला लिया जाएगा यार। जब भी, पहली बात तो ये आप तक कुछ चीज़ें अपने आप आ जाएंगी जिसको आप, जिनकी आपको ज़रूरत होगी, और अगर आपका मिलना इतना ही ज़्यादा ज़रूरी होगा तो यू विल बी कॉल्ड। तो इस चीज़ पे फोकस ना करें कि हम उनसे कैसे मिले, इस चीज़ पे फोकस करो कि आप साधना करते रहो, साधना करते रहो, करते रहो, करते रहो, in some way he will reach to you. बस मैं इतना ही आप लोगों से कहना चाहता था। और अपनी अपनी इच्छाएं होती है, खैर इच्छा रखना कोई बुरी बात नहीं है, बस फिजिकली अगर आप मिल भी ले तो हुआ क्या। अपन मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप, <clears throat> आप अपने आप को ना इतना प्रिपेयर करो कि जब वो मोमेंट आए, आप उनके सामने गए तो सब कुछ खत्म हो जाए। एक ब्रह्मचरी की मैं स्टोरी पढ़ रहा था ना, तो वो बताते हैं कि उस समय पर किसी Sadhguru शायद किसी पॉलिटिशियन से मिल रहे थे या पॉलिटिशियन से मिल रहे थे या कहीं से गुजर रहे थे, तो वो लड़के ने जो शायद अब ब्रह्मचारी बन गए हैं, उन्होंने Sadhguru की, Sadhguru के साथ उसका आई कॉन-, आई कांटेक्ट हुआ और टोटल Sadhguru ने उनकी तरफ नहीं देखा था, जस्ट जो व्यक्ति है ब्रह्मचारी शायद जो स्वामी जो बन चुके हैं, उन्होंने Sadhguru की आंखों में देखा और वो समाधि की अवस्था में चले गए और Sadhguru ने उनकी तरफ टोटली नहीं देखा था, एक हल्का सा लुक Sadhguru की, की आंखों में और वो समाधि की अवस्थाओं में चले गए। तो वो आपको इस लेवल तक ले जाया जा सकता है, बहुत आसानी से जा सकते हो। और दोस्तों मैं आपको एक और बात बताऊंगा कि मैं बुक पढ़ रहा था युगन युगन योगी, तो उस बुक में लिखा हुआ था कि कुछ लोग ना डांस करते करते सारे बंधनों से मुक्त हो गए थे। एक प्रोग्राम के दौरान डांस करते करते सारे कर्म बंधनों से मुक्त हो गए थे। मैं इसको वर्ड नहीं देना चाहूँगा कि एनलाइटन हो गए थे, वो अपनी अवस्था को पहुंच गए थे, केवल डांस करते करते तक वो पहुंच गए। आप केवल डांस करते करते भी बहुत सारे बंधनों से मुक्त हो सकते हो, परंतु क्या आप अपने, अपनी साधना को उस इंटेंसिटी के साथ किया है? बस आप अपने आप को प्रिपेयर करो, प्रिपरेशन करो। He is there, always there. वो कहते हैं ना कि शिव, भगवान शिव एक, एक ही मोमेंट का इंतजार कर रहे हैं कि कब वो मोमेंट आए और वो इन्वेड करे। साधना बस इसके लिए ही है। आप अपने शरीर को और अपने मन को इस प्रकार से तैयार कर रहे हो कि कब वो डिवाइन आए और आपको डिस्ट्रॉय कर दे, आपके बंधनों को ख़त्म कर दे, बस इसीलिए करा जा रहा है। तो अगर आप उनसे मिलना भी चाहते हो, उनको देखना भी चाहते हो, उनको देखना ही एक सौभाग्य की बात है, क्योंकि उनके एनर्जी का ऑरा इस प्रकार से है। बस एक बार अगर आप देख गए, खत्म है सब कुछ, एनर्जी कांटेक्ट बन जाएगा आपका किसी तरीके से। तो अपने आप को उस लेवल तक लेकर जाओ एंड थिंग्स विल हैपन। वो मोमेंट अगर आ जाए तो आप रेडी हो या नहीं हो, या आप अपने माइंड में खो गए। मुझे तो इस सवाल का जवाब चाहिए था, सवालों का जवाब किताबों में मिल जाएगा, लेकिन जब उनके साथ कांटेक्ट में आओ तो आप ही ख़त्म हो गए, आपके सवाल ही ख़त्म हो गए। अपने आप को इस तरीके से तैयार करो।
सो, दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आप किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। ये जो भी चीज़ें मैंने यहाँ पर रखी ये मेरे एक्सपीरियंसेस थी, मेरे एक्सपीरियंसेस के बेसिस पर मैंने यहाँ पर रखी हैं, आपके अपनी सोच हो सकती है, तो बस इसे मेरी सोच समझकर आप एक्सेप्ट कर लेना। और अगर आप किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, और आप क्या सोचते हैं आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलेंगे फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।